सर फिर आ, हाँ हाँ सर बोलिए।
एक्साइज वाला सुनो, एक्साइज वाला, पुलिस वाला, डीएमएसपी का भी औकात नहीं उसको बंद कराने का।
सर आप लोगों का नहीं सुनता कोई क्या सर? आप तो सांसद हैं सर।
अरे यार कैसी बात करते हो,
नहीं सर फिर नहीं आप भी तो सेंट्रल के हैं। देखिए कहीं सर बोलिएगा। नहीं नहीं सर वो देखिए कि जो फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट देती है लोगों को वो यहाँ लागू नहीं करते हैं, मतलब हर एक जगह बहुत दूषित वातावरण है, इस पर क्या कहेंगे सर?
इसीलिए ना कहते हैं कि भ्रष्ट सरकार है बिहार में जो है ना।
तो पाँच साल तो आपके साथ ही ना थी सर, सत्रह से बाईस तक।
अरे भाई हम लोग साथ में थे इसीलिए ना कि जब अलग होके लड़े थे हम लोग तो सरकार नहीं बनाया, फिर बन गया उनकी सरकार, तो बंद नहीं हुआ। अमीर लोग जो है घर में दारू मंगा के ब्रांडेड पीता है और गरीब लोग जो है और वो जहर पीता है।
अच्छा सर, आज जो इस महाविद्यालय का इनॉग्रेशन हुआ है सर, इससे जो बच्चों को फ़ायदा होने वाला है। हमारे कुर्साकांटा प्रखंड में लगभग ये जो कॉलेज नहीं था, जिसके कारण लोग बाहर जाया करते थे एजुकेशन पर्पज़ के लिए, यहाँ साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स के लिए जो फैकल्टी रखी गई है, तो इससे क्या फ़ायदा होगा, बेनिफिट्स कुछ बता दें सर स्टूडेंट को।
इससे बहुत फायदा होगा हमारे इस सुदूर इलाके में, जहाँ कुर्साकांटा प्रखंड में बगल में सिकटी है, इधर फारबिसगंज का ग्रामीण एरिया है, तो ऐसे इलाकों में कोई डिग्री कॉलेज ना होना तो ये बड़ा ही दुर्भाग्य है। हम सब चाहते हैं, हमारे माननीय विधायक और आज जो जांच कमेटी आई थी, हम लोग चाहते हैं कि यहाँ डिग्री कॉलेज बन जाए ताकि हमारे बच्चों को, खास करके के बच्चियों को, जो गरीब छात्र है, उनको पढ़ने में आसानी होगा और कम से कम ग्रेजुएशन का डिग्री यहाँ ले लेगा, तो ये बड़ी बात होगी।
सर लेकिन ऐसे बहुत सारे विद्यालय हैं गवर्नमेंट के जो हायर सेकेंडरी के लिए बनाए गए हैं और यूजलेस हैं, जैसे कुर्साकांटा में एक हॉस्टल बना के यूजलेस पड़ा हुआ है, उसमें कोई यूज नहीं होता है। जैसे पौंसी में गर्ल्स हाई स्कूल का हॉस्टल बना करके बेकार पड़ा हुआ है। सर इन सब स्कूलों को कब चालू कराया जाएगा सर? क्योंकि करोड़ों रुपए लागत खर्च करके बनाते हैं, प्राइवेट के लिए लोगों को जल्दी एफिलिएशन नहीं मिलता है, लेकिन सरकारी रुपए खर्च होते हैं वो बर्बाद हो जाते हैं बिल्डिंग।
ये देखिए, ये सब जो काम है ना सरकार करती है, हम लोग तो सांसद हैं और विधायक हैं।
तो सर एजुकेशन डिपार्टमेंट को तो आप इत्तला तो कर सकते हैं ना सर?
मैं मैं बता रहा हूँ, सुनिए पूरी बात। बिहार में नीतीश जी का पंद्रह सत्रह साल सरकार बनी और यही रोना है आज कि हम लोग उनके साथ रहे, बट शिक्षा में कोई ध्यान नहीं दिया, बिहार का शिक्षा व्यवस्था को चौपट कर दिया। तो निश्चित रूप से इस तरह का जो कमियां है बहुत है। हम लोग चाहते हैं कि जैसे देश में आज नरेंद्र मोदी जी की सरकार है, आज देश जैसे आगे बढ़ रहा है, तो बिहार में जिस दिन हमारी सरकार होगी तो निश्चित रूप से आज इस तरह से रोड, पुल, सड़क, बिजली सब चारों तरफ आ गया ना, उसी तरह से शिक्षा नीति में भी हमारे प्रधानमंत्री नई शिक्षा नीति लाया है।
एनईपी सर वो कब लागू होगा सर?
जी लागू है।
लागू है स्टेट एजुकेशन में तो उसका अभी तक कुछ नहीं हुआ ना सर?
हाँ, अब आपको मैं बता रहा हूँ ना, कुछ काम राज्य सरकार का है जो उनको भी करना है। तो भारत सरकार ने नई शिक्षा नीति लाया है। माननीय प्रधानमंत्री ने कहा कि हिंदी जो पढ़ते हैं वह भी अब मेडिकल का पढ़ाई पढ़ सकता है, यानी मेडिकल का पढ़ाई हिंदी में होगा, इंजीनियरिंग का पढ़ाई हिंदी में होगी। तो अब क्या है कि क्षेत्रीय भाषा में भी मेडिकल का, इंजीनियरिंग का, जो जितना तकनीकी पढ़ाई है उसकी शिक्षा दी जाएगी।
सर सड़क से एक बात याद आई है।
तो इससे क्या है कि अपने अपने क्षेत्रीय भाषा जानने वाले भी डॉक्टर इंजीनियर आसानी से बन सकता है।
मतलब क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई होगी सर।
बिल्कुल।
लेकिन सर क्षेत्रीय भाषा को लेकर बात करें तो सर अनुसूचित आठ में तो आज तक भोजपुरी नहीं जोड़ी गई, तो क्षेत्रीय भाषा से कैसे पर लोग मेडिकल करेंगे?
भाषा अनेक है, हजारों लाखों भाषा है। हिंदी जो है, भोजपुरी देखते रहो, आजकल भोजपुरी फिल्म चलता है,
तो सर वो तो गा देते हैं ना लोग, लेकिन अनुसूची में तो नहीं जोड़ा गया है सर।
सब जोड़ा जा रहा है, आप चिंता मत कीजिए।
सर सड़क से एक सवाल
मैथिली को
सर स्वास्थ्य पे, स्वास्थ्य पे एक सवाल सर कि स्वास्थ्य, और सर स्वास्थ्य पे दो सवाल करने हैं कि अभी जो सरकारी स्वास्थ्य व्यवस्था है, खास करके हमारे अररिया जिला की मैं बात कर रहा हूँ, ऐसे मैंने बहुत पीएचसी और एपीएचसी गए हम लोग, जहाँ देखे हैं कि जो फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट देती है लोगों को वो यहाँ लागू नहीं करते हैं, मतलब हर एक जगह बहुत दूषित वातावरण है, इस पर क्या कहेंगे सर?
था सर सर, एक मिनट एक मिनट सड़क से सर एक सवाल था।
इसीलिए न कहते हैं कि भ्रष्ट सरकार है बिहार में जो है ना।
तो पाँच साल तो आपके साथ ही ना थी सर, सत्रह से बाईस तक।
अरे भाई हम लोग साथ में थे इसीलिए ना कि जब अलग होकर लड़े थे हम लोग तो सरकार नहीं बनाया, फिर बन गया उनकी सरकार। तो अब साथ दिए हम लोग, हम लोगों ने कहा कि नीतीश जी अच्छा, जब 2005 में पहली बार सरकारें बनी, बहुत बढ़िया पाँच साल काम किया, और उसके बाद नीतीश जी सब बदल गए, तो अब लगता है नीतीश जी बूढ़े हो गए, उसका उम्र का भी तकाजा है।
सपना तो देख रहे हैं सर प्रधानमंत्री का।
अरे सपना देखना कोई बड़ी बात नहीं, अच्छी बात है, लेकिन सपना वो होना चाहिए ना कि जो सपना अब BJP की सरकार अठारह राज्य में हम लोगों का है, तो हमारा प्रधानमंत्री जी होगा कि उनका होगा? उनका बिहार में खुद तैंतालीस सीट था, हम लोगों को सतहत्तर आया, क्योंकि माननीय प्रधानमंत्री जी ने घोषणा कर दिया था कि हम नीतीश जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे। तो भारतीय जनता पार्टी का जो नेता है, जो हम लोग बोलते हैं वो करते हैं, और ये तो बदल गए, ये तो पलटू हो गए, तो अब ये पलटू सलटू करते रहे, बिहार की जनता उसको सबक सिखा देगी।
ऐसा नहीं कि सर सिर्फ सीएम पे लोग लालछन लगाते हैं कि पलटू हो गए, तो सर ये पदाधिकारी भी तो इनमें संलिप्त है ना उनके घोटाले में,
अरे भाई तो पदाधिकारी का संरक्षक मालिक कौन है?
सरकारें हैं तो केंद्र सरकार अब का भी तो सर उस पर है ना, जो आईएएस ऑफिसर हैं सर, जो डीएम है सर,
सरकार है। सरकार किसकी है? नहीं, आप, आप पत्रकार हैं। अरे भाई पत्रकार हैं, आपको नहीं पता तो आप जानिए कि केंद्र सरकार केंद्र चलाता है, बिहार में एकलौता सरकार ये होता है, और वहाँ से डीएम गाइडलाइन होता है, डीएम का गाइड होता है यहाँ से बिहार सरकार से, उसका ट्रांसफ़र वो करता है, पोस्टिंग वो करता है। तो हर स्टेट में ना अपनी अपनी सरकार है। तो बिहार में सरकार जो है नीतीश जी का, तो नीतीश जी को अभी भी दारू के पीछे लगा हुआ है।
हाँ वो छपरा कांड पे सर कुछ कहेंगे?
छपरा कांड में क्या कितने सैकड़ों आदमी मर गया, और दारू बंद का समर्थन में हम लोग भी थे, आज भी हैं, लेकिन दारू बंद तो है नहीं। तो नीतीश जी निश्चित रूप से दारू के नाम पर फेल्योर है, कहीं पे उसका उनका अधिकारी मिला हुआ है।
सर ऐसा नहीं लगता है कि रेवेन्यू जो हमारे स्टेट का रेवेन्यू होता था जो भी पचास साठ हज़ार करोड़ पर ईयर का वो कहीं गया है?
अरे रेवेन्यू तो बर्बाद हो ही रहा है और साथ साथ दारू अगर बंद हो जाता तब बुझते अच्छी बात थी। दारू तो बंद नहीं हुआ, अमीर लोग जो है घर में दारू मंगा के ब्रांडेड पीता है और गरीब लोग जो है और वो जहर पीता है, वो जो है मिलावट वाला पीता है, मर जाता है।
सर इससे पहले छप सिवान में वो हमारा था भागलपुर और मुजफ्फरपुर में भी जब आपकी सरकार एक दूसरे से मिली थी सर उस बार N H N H R C की टीम क्यों नहीं आई थी सर सेंटर से चेक में?
जब भी क्यों नहीं आएगा सेंटर से काम अभी जो है।
इस बार आया है कि जब अलग हो गए नीतीश जी पहले मरा था मुजफ्फरपुर में भी दस लोग दारू पी करके।
अरे आप तो इस तरह का सवाल करते हैं, पहले क्यों नहीं आई थी, अब अति हो गया।
नहीं सर वो जैसे तो विपक्ष वाले बोल रहे कि सेंट्रल वाले दबाव देके भेजे हाँ
अरे विपक्ष का काम है ना बोलना, आप पत्रकार हैं, आप ना जस्टिस कीजिए कि नीतीश का दरोगा दारू नहीं पीता है, भर दिन पीता है।
सब पीता है
तो जब आप शासन प्रशासन को नीतीश जी को टाइट करना है, उनको करना है, एमएलए
मतलब देश में अगर राज्य में कुछ भी हो रहा है तो उसका जिम्मेदार से नीतीश जी हैं।
बिल्कुल उनका जिम्मेवार नीतीश है, नीतीश नहीं है। जिस राज्य में जो इस तरह का घटना होता है, ये स्वास्थ्य केंद्र किसका है? भारत सरकार का है, तो राज्य सरकार ने करेगा।
राज्य सरकार की राज्य सरकार
स्कूल किसका है?
की राज्य सरकार।
हमारा स्कूल केंद्रीय विद्यालय जाकर अररिया में देखिए कितना सुंदर है भारत सरकार का, नवोदय विद्यालय जाके देखिए। तो इतना आप समझिए ना,
जी सर खुशी का माहौल है अभी जो है डिग्री कॉलेज का उद्घाटन है और एक चीज़ सर नया साल को लेकर जनताओं को क्या कहेंगे?
नहीं मैं इतना समझना होगा ना। आप सवाल करते हैं जिस तरह से, आप नया सवाल जैसा करते हैं, ये राज्य सरकार के अंदर आता है। केंद्रीय विद्यालय अररिया में चले जाइएगा, देखिएगा, आप देखिए कितना टनाटन है।
सर अगर राज्य सरकार फेलियर है तो सिर्फ फिर वो राष्ट्रपति शासन क्यों नहीं आएगा?
राष्ट्रपति शासन ऐसे नहीं लगता है, नहीं ऐसे नहीं होता है।
नहीं आएगा सर क्योंकि हर एक क्षेत्र में तो फेलियर अगर दिखा रहे हैं ना कि सीएम फेलियर है।
नहीं आप नहीं राष्ट्रपति, फिर आप नहीं जानते राष्ट्रपति शासन का कई कारण होता है ना।
हाँ तो बता दीजिए ना सर उसके लिए।
राष्ट्रपति शासन लॉ एंड ऑर्डर खराब हो जाएगा, चुनी हुई सरकार है ना, दोनों मिला के एमएलए सब बनाया है, तो राष्ट्रपति शासन का भी क्राइटेरिया होता है, उसका नियम होता है, वो कब लगना कैसे लगना।
कुछ लोग तो मांग भी किए थे ना सर इसके बाद।
बहुत Bihar में लॉ एंड ऑर्डर खराब हो जाएगा, स्थिति परिस्थिति खराब हो जाएगा, तब लगेगा।
तब लगेगा सर। अच्छा उनकी जो अर्थी निकाली गई थी सर उस पर क्या कहेंगे गलत हुआ था या सही किया गया था?
किसकी अर्थी निकाली गई?
वो नीतीश जी के पुतले का अर्थी।
अरे छोड़िए ना, नीतीश जी का अर्थी अर्थी ऐसे ही निकालता है रोज।
क्या लगता है सर ये अर्थी उनका सरकार गिरा सकता है सर?
अच्छा सर नया साल है अभी जो है खुशी का माहौल है
ये अर्थी उनका
देखिए
अभी जो है।
सही अर्थी निकाल देगा क्या?
ये दे बिहार की जनता सब देख रही है, आप क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है।
फिर भी कार्यकर्ताओं द्वारा BJP की निकाला गया था सर अर्थी का अतरा उनका तो ये सर गलत है सही कर
अरे भाई लोकतंत्र में अर्थी निकालना, पुतला जलाना रोज होता है, तो सबको करने का अधिकार करता, लेकिन निश्चित रूप से बिहार में लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, क्राइम बढ़ गया है, चोरी डकैती हत्या बलात्कार मर्डर, ये जंगल राज पार्ट टू का शुरुआत है और बिहार की जनता देख रही है। आज 100 लोग मरे शराब पी के, उनको मुआवजा देने को तैयार नहीं है।
वो तो कहते हैं जो पियेंगे मरेंगे।
ये ये भाषा है क्या जो पिएंगे?
इसी पे तो विवाद हुआ था।
नहीं, शराबबंदी है, ये सही है, लेकिन यह बोलना कि जो पिएंगे मरेंगे तो पूरा देश के लोग पीता है, दुनिया पीता है, तो सब नीतीश जी बड़ा ये है क्या?
शराब बंद है सर पीने के बाद।
सर एक अंतिम सवाल, क्या शराबबंदी खुलना चाहिए, मानव हित में होगा या राज्य के हित में होगा?
मैंने पहले ही कहा आपको कि शराबबंदी के पक्ष में हम लोग भी हैं, पहले भी थे, लेकिन इसको बंद तो कराओ, पूर्ण रूप से बंद होना चाहिए।
पूर्ण रूप से बंद होना चाहिए,
अब शराब भी बंद नहीं हुआ, शराब पीने वाला पी रहा है, आपका रेवेन्यू भी जा रहा है, आपका पुलिस क्रिमिनल को पकड़ना चाहिए तो शराबें खोजता है भर दिन।
क्योंकि सर बिहार में हर दिन देखा जा रहा है, भागलपुर में दो दिन पहले सर एक मर्डर हुआ था, पदाधिकारी अगर दारू के पीछे भागेगा पुलिस तो सर वही तो कांड रुकेगा कैसे सर?
अरे होते रहता है, वही तो मैं कह रहा हूँ कि पुलिस जो है चोर भाग रहा है, नहीं पकड़ रहा है, पूरे दिन दारू खोजते रहता है। इसलिए दारू के नाम पर नीतीश जी का दिमाग फेल है और वो गलत काम कर रहे हैं।
फेलियर हो गए नीतीश जी
उनका शासन प्रशासन लॉ एंड ऑर्डर उसका ठीक नहीं है। वो उसका जिलाधिकारी क्या कर रहा है, एसपी क्या कर रहा है, उसको रोके तो सही, ऐसे नहीं होगा। लोगों का मुखिया है ना जितना, उनका बैठक करे, जिस वार्ड में गलत होता है वो करे, तो जन सहयोग से ये बंद होगा। नीतीश का पुलिस का काम और वो जो आपका एक्साइज वाला, सुनो, एक्साइज वाला, पुलिस वाला, डीएमएसपी का भी औकात नहीं उसको बंद कराने का।
सर। फिर आ... हाँ हाँ सर बोलिए सर, आप लोगों का नहीं सुनता कोई क्या सर? आप तो सांसद हैं सर।
अरे यार कैसी बात करते हो,
नहीं सर फिर नहीं, आप भी तो सेंट्रल के हैं। हाँ सर बोलिएगा सर। नहीं नहीं सर, ज़्यादा कुछ नहीं दिखाना आपने, पूरा जो रिपोर्ट था आप देख लिए।
इसको ऑफ करो ना।
हमारे साथ बने थे सांसद जो अररिया के वर्तमान के MP साहब हैं। कहीं ना कहीं जब कोई भी सरकार आपस में टूटती है, अलायंस टूटता है, तो एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाना लाजमी है, लेकिन कहीं ना कहीं अपनी जिम्मेदारियों से भी भाग जाना कि बड़ी बहाना मिल जाता है जो भी नेता हैं। बस आप लोगों से विनती है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जो भी ऐसी रिपोर्ट होगी मैं आपको दिखाता रहूँगा। मैं हूँ प्रेमराज चौहान और आप देख रहे हैं Desh Tak News. जय हिंद, जय भारत।